बीजेपी का जो एजेंडा है, बीजेपी का जो विचारधारा है, वो सांस्कृतिक राष्ट्रवाद की विचारधारा है, जिसके अंतर्गत हम सबका साथ सबका विकास और सबके साथ समान न्याय, सबको समान सम्मान, ऐसा प्रिंसिपल लेकर हम चलते हैं। उदाहरण के लिए nagaland, जहाँ 97% पॉपुलेशन क्रिश्चियन है, वहाँ बीजेपी सरकार में शामिल है, यानी न केवल बीजेपी के एक आध विधायक है बल्कि हम सरकार रूलिंग पार्टी है वहाँ। आरएसएस भी ऐसा सोचकर नहीं चलती है। आरएसएस सबको एक समाज के रूप में रहने का ही एक विचार लेकर चलती है। हम कोई माइनॉरिटी मेजॉरिटी इस रूप में डिवाइड ना करें, आइडियोलॉजी पर या रिलीजन के आधार पर हम अपने आप को डिवाइड ना करें, ये आरएसएस का भी कहना है। जहाँ तक बीजेपी का प्रश्न है, हमारा जैसा मैंने कहा, हम जनता, विशेषकर यहाँ के विभिन्न समुदायों के जनता को हमने कन्विंस कर पाया कि बीजेपी सबके हित के लिए काम करती है, उसी का परिणाम है कि हमको समर्थन मिलता है।
ऐसा क्यों है राम माधव जी के बीफ पर कोई बात नहीं होती जब इलेक्शन आता है यहाँ का? तो क्या ये मतलब सिर्फ पोलराइज करने के लिए ही इस तरह के जो है स्टेटमेंट्स लीडर्स के आते हैं विद इन पार्टी?
आ, देखिए, हमारा मत इसमें स्पष्ट है। एक संवैधानिक व्यवस्था है जिसमें काउ स्लॉटर को लेकर कानून है अनेक राज्यों में। जिन राज्यों में कानून है उनका पालन होना चाहिए, पर कोई ऐसा विषय नहीं है कि किसी के फूड हैबिट्स में हम हस्तक्षेप करेंगे।
ये केरला के बाद त्रिपुरा ही एक ऐसी जगह है जहाँ पर आपको टफ फाइट का सामना करना पड़ रहा है आकर। हालाँकि आप तो कहीं थे ही नहीं यहाँ पर, फाइट तो मैं बोलूँगा कि माणिक सरकार को होगी आपसे।
नहीं, ये बहुत बड़ी टक्कर है। इनफैक्ट मैंने इसको बैटल रॉयल कहता हूँ, क्योंकि त्रिपुरा में 25 साल से ग्रास रूट तक पेनिट्रेट हुआ पार्टी सीपीएम है। इनको इलेक्टोरल मैनिपुलेशंस भी मालूम है, उसको भी रोकना है। एक भयंकर हिंसाचारी सरकार यहाँ चलता है, भयंकर डर का माहौल रहता है। आज भी आप राज्य में घूमेंगे, लोग डर के मारे अपना मुंह खोलेंगे नहीं। हमारा पूरा विश्वास है कि त्रिपुरा में हमारा अपने बलबूते पर सरकार बनाने की स्थिति में हम रहेंगे। रोज वैली कांड में 35,000 करोड़ रुपए का घोटाला इस राज्य में हुआ है, चिट फंड का घोटाला, गरीब लोगों का, जो गरीब साइकिल भी खरीद नहीं सकते, उनके पैसे का अन्याय हुआ है।
लेकिन चिट फंड वाले में तो बंगाल में तो आपने अपने साथ ले लिया। चिट फंड के घोटाले में जो लोग आरोपी थे वो तो आप बीजेपी में आए।
सब जो घोटाले में शामिल लोग हैं, नहीं, घोटाले में जो शामिल लोग हैं सबके ऊपर कार्रवाई हो रही है। नाम 10 लोगों का आ सकता है, कई लोग उसमें शामिल नहीं है, जो है वो जेल में है, उनके ऊपर कार्रवाई चल रही है। और त्रिपुरा में आज तक वो केस को सीबीआई को देने के लिए सरकार तैयार नहीं थी। हमारी सरकार आते ही हम रोज वैली स्कैम को सीबीआई को हैंड ओवर करेंगे, तब पता चलेगा कौन ईमानदार है, किसके बैंक में कितने पैसे हैं।
राम माधव जी, एक चीज़ जो है हम लोगों को ये लगने लगा था कि ये जो स्टिंग ऑपरेशंस हैं और ये जो सीडीज़ हैं, इस तरह के कांड अब भारतीय राजनीति से ख़त्म हो चुके हैं। आ, लेकिन गुजरात में हार्दिक पटेल का सीडी अचानक सामने आया, उसके बाद आपके ऊपर आरोप लगा दिया लोगों ने। तो ये मतलब ये, ये किस तरह की पॉलिटिक्स है? ये तो साफ सुथरी पॉलिटिक्स तो है नहीं।
इस पर मैं ये, ये इस पर हम सीबीआई साइबर सेल में इन्वेस्टिगेशन करवा रहे हैं, मैं नहीं बोलूँगा।